Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
Hi, this is Aftab Shivdasani. Keep watching Expose India.
नोटबंदी को प्रभावी रूप से लागू करने और परेशान लोगों को राहत देने के लिए सरकार हर संभव कदम उठा रही है। ऐसे ही एक नए फैसले के तहत डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या ऐसे ही किसी अन्य डिजिटल तरीके से पेट्रोल डीजल की पेमेंट करने पर कस्टमर को शून्य दशमलव पिछहत्तर फीसदी की छूट मिलेगी। जी हाँ, दिल्ली में कैशलेस पेमेंट करने पर आपको पेट्रोल उनचास पैसे और डीजल इकतालीस पैसे सस्ता मिलेगा। दिल्ली में इस समय पेट्रोल की कीमत छियासठ दशमलव दस रुपये लीटर और डीजल की कीमत चौवन दशमलव सत्तावन रुपये लीटर है। छूट के बाद पेट्रोल छियासठ दशमलव दस रुपये की जगह पैंसठ दशमलव साठ पैसे और डीजल की कीमत चौवन दशमलव सत्तावन से घटकर चौवन दशमलव सोलह रुपये हो जाएगी। ये छूट ग्राहकों को कैशबैक के रूप में मिलेगी और पेमेंट करने के तीन दिन के बाद छूट वाली राशि सीधे ग्राहकों के खाते में आ जाएगी। वहीं पेट्रोलियम पदार्थों की बिक्री करने वाले देश की सबसे बड़ी कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने कहा है, ग्राहकों को मिलने वाली रियायत सोमवार मध्यरात्रि से मिलनी शुरू हो जाएगी। बहरहाल आपको बता दें कि वित्त मंत्री अरुण जेटली ने पिछले सप्ताह ही ऑनलाइन भुगतान को प्रोत्साहन देने की घोषणा की थी। साथ ही पेट्रोल डीजल के अलावा बीमा प्रीमियम का भुगतान करने, रेल टिकट खरीदने और राजमार्गों पर टोल शुल्क देने के लिए भी डिजिटल तरीके से भुगतान करने पर कुछ रियायतों की घोषणा की गई है।
सुविधा अच्छी है, कार्ड से पेमेंट करना बहुत अच्छी बात है, ये होना चाहिए सभी के लिए। मैं कहूँगा कि ये सब कार्ड से ही पेमेंट करें, तो बहुत सुंदर अच्छी बात है ये। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मिलेगा सर, अगर सारी नागरिक करता है ये तो मिलेगा।
Hi, this is Suraj Pancholi and you're watching Expose India.
Hi, this is Vidya Balan and you're watching Expose India.
Namaskar, Salam, Sat Sri Akal. This is Vivek Oberoi and you're watching Expose India.